11. Buildings, paintings and books तो मरुस्तमी और आइरन पिलर तो मरुस्तमी जो है वो एक बच्चा है वो काफी ज़ाद एक्साइटेड है क्योंकि वो कुत्ब मिनार को देखने के लिए जाने वाला है और उसका brother उसका भाई जो है उसकी wheelchair को काफी ज़ादा रितीले पत्थरीले इलाके में से खीशता हुआ लेकर के जाता है और उनकी महनत एक तरह से सफल हो जाती है क्योंकि जब वो आइरन पिलर को देखते हैं आइरन पिलर को देखने का जो उनका experience रहता है वो बहुत ही जादा अच्छा होता है अब यह metallurgy वारा देखेंगे पहले यहां देखते हैं द आइरन पिलर आइरन पिलर जो है महरॉली दिली में दिली में एक जगह है महरॉली वहाँ पर यह आइरन पिलर सिचुएटेड है इंपॉर्टन चीज़ क्या है इसकी हाइट हाइट बहुत पुछ ली जाती है एक्जाम में एमसे की उसमें की हाइट कितनी हाइरन पिलर की यह है 7.2 मीटर और यह एक्जामबल है कि हमारे देश के जो क्राफ्ट पॉर्संस होते थे वो कितनी जादा गजब की चीज़े बना दिया करते थे तो जो महरॉली का आइलन पिलर है वो 7.2 मीटर है और बहुत ही खुबसूरत लगता है लगभगात से वो 1500 अगो बनाया गया था और उसकी जो डेट है हम लोग को पता लगती है क्योंकि उस पर इंस्क्रिप्शन है इंस्क्रिप्शन का मतलब है महरॉली का जो आइ contradiction पिलर है उस पर लिखा हुआ है कि वो किसने बनवाया है किसने बनवाया है वो चंदर ने बनवाया है और आप सबको पता है कि iron में तो जंग लग जाता है लोहे में लग जाता है जंग बट ये जो iron pillar है ये 1500 साल से ऐसे ही खड़ा हुआ है और इसमें जंग नहीं लगता है और ये technology आज भी हमारे पास नहीं है कि ये जो iron है इस पे जंग ना लगने की ये कौन सी technology यहाँ पर इनो metallurgist थे जो metallurgy क्या होता है कि एक या दो तीन metals को मिला करके एक नई metal बना दी जाती है एक नई धातू एक नई element बना दिया जाता है उसको हम लोग metallurgy कहते हैं काफी ज़दा important contribution है इंडिया के metallurgy का पूरी की पूरी दुनिया को अगर हम लोग बात करें जो हड़पन वेली की भी चीज़े हडपा के लोगों ने बनाई थी और उन्होंने ब्रॉण्स की भी चीज़े बनाई थी ब्रॉण्स कैसे बनाई चाती है कॉपर जो metal होती है और तिन को मिक्स करने के बाद एक metal बनती है उस metal का नाम हम लोग कहते है कि वह ब्रॉण्स होती है तो कॉपर और त Civilization थी इसको हम लोग Bronze Age भी कहते हैं क्योंकि वहां पर Bronze के ही चीज़े बनाई जाती थी और आइरन की जो है हम लोगों को पता नहीं थी कि अब आता है Bricks, Buildings जो बनती है वो लकडी, Sorry, Buildings जो बनती है वो इटों की और स्टोन की इट और पथर की बनाई हुई जो Buildings होती है उनके बारे में हम बात करेंगे तो जो Skill होती थी ना हमारे जो Craft Person की वह बहुत ही जादा प्सूरती से हमें देखने को मिल जाती है जो हम लोग Archaeological Sights होती है, Archaeological Sights वो होती है जो बहुत पुराने समय में इमालते बनाई गई थी जो बड़े-बड़े महल बनाए जाते थे, किले बनाए जाते थे, मंदिर बनाए जाते थे तो मसारी Archaeological Sights होती है और इसमें सही एक हमें बहुत अच्छा नमूना देखने के लिए मिलता है स्टूप का, स्टूप क्या होता है यह जो शब्द स्टूप है इसका मतलब होता है Mound, मतलब इस तरीके की गोलाकार जो चीज होती है उसको हम लोग स्टूप कहते हैं, और इस जो स्टूप काफी स कुछ चोटे भी होते थे और उनके कुछ common features होते थे जैसे की जिते भी स्टूप होते थे उनके बीच में एक छोटा सा box रखा जाता था स्टूप के center में या फिर उनके heart में आपनों कह सकते हैं एक box रखा जाता था और उसमें काफी सारे bodily remains होते थे यानि की जो स्टूप ज हो गए हमारे नाखून हो गए और जब बॉड़ी को जिला दिया जाता है उसके बॉड़ी की राख यो है यह सब स्टूप के center में रखी जाते है जो बुद्ध धर्म के जितने भी बड़े बड़े उनके जो प्रवक्ता होते है ना जैसे की गौतम बुद्ध हुए गौतम और भी जो गुरू हुए उनकी भी स्मृतियां उनकी bodily remains उनके बाल उनके नाखून उनकी हड्डियां या फिर उनकी ashes यह सब उनके समाल करके रखे गए हैं और काफी सारे चीज़े जैसे की जो precious stones कीमती पत्थर या सिक्के यह भी समाल के रखे जाते हैं यह box जो है known as relic cascade was covered with a relic cascade मतलब एक डबा सा होता है इसमें relics होते हैं relics वही जो उनके पचेवे समाल जैसे बाल नाखून हडियां राख वगरा और उसके उपर अर्थ से मिट्टी से कवर कर दिया जाता था लेटर जो है उसके उपर और मिट्टी की लेयर बनाई जाती थी और ईटो की लेयर बना दी जाती थी फिर उसके बाद एक डोम जैसा structure की इस तरीके का structure है वो बनाया जाता था वो sometimes covered with carved stone slabs तो stone की slab पत्थर की जो इस तरीके के कोने कोने से उनको सजाने के लिए इस तरह से बना दिया जाता था अब जैसे यह देखिए यह वारी जो इमेज है यह ग्रेट सांची सांची जो की मध्य परदेश में स्थ है वहां पे इस तरीके का हमें स्टूप देखने के लिए मिलता है यह बहुत ही जादा फेमस है पुरी दुनिया में तो इसके स्टूप तो इसमें हमें बताया गया है कि यह जो मड़ का माउंट होता है जैसे की नीचे मिट्ट कुन मोड़防 चिर्थे कि अधरिया मंभान गया जैसा क्वा टाए वृषक रखिटे हैं क्यिख संटोपटिख यह गया टीया जाने की जाना में लिए तो तरीकी की चीजिए पिर लेफ्ट में स्कूप्चिर फर अंबरावतगी स्कृप्च्रस पनंडें प्लंज के मूं तो इसमें यही बताया गया है कि कुछ जो होते हैं किनारे पिर चलने के लिए जो पाथ होता है जो रस्ता होता है उसको हम लोग प्रदक्षणा पत कहते हैं तो अफन अपाथ नोन एज प्रदक्षणा पत वस लेड अराउंड स्थूप के चारों तरफ के आप लोग उसमें पत का मतलब होता है चक्कर लगाना पत का मतलब होता है रास्ता इंगलेश में पत से ही पाथ बना है तो जो पाथ होता है प्रदक्षणा पत के चारों तरफ चकर लगाए जाता है और वह सूप के चारों तरफ बनाए जाता है और उसके किनाए किनान देखे रेलिंग्स भी स्टूप के चारों तरफ क्लॉक पाइस डियरेक्शन में चक्कर लगाते हैं और इनकी रेलिंग्स और गेटवेस जो हैं डेकुरेटेड होते हैं काफी जादा विज करते हैं अलगले मूर्तिया बनी होती हैं और पेंटिंग्स वगरा बनी रहती हैं इनकी दिवारों पर यह कितने खुबसूरी पेंटिंग्स वगरा नहीं बनी हुए हैं अम्रावती जो है पेजंब अम्रावती जगह है तो वहां पर आप लोग काफी सारे मैंगनिफिसेंस रूप एक टाइम पर हुआ करते हैं तो कहीं सारी बिल्डिंग्स जो होती है ना वो पहाड़ों को क्या कर यह पूरा यह पहाड है इस पहाड में बीच हूचने उसको खोकला गार देते ह। और फिर क्या हो जाती है गुफाय और इस बन जाती है कुछ अल्ली पुराने हिंदू टेंपल्स मिलते है ना इस समय पर जो 2000 साल पहले या फिर 1500 साल पहले जो बनाए गए थे ना वो किस किस के लिए विश्णू के लिए शिव के लिए दुरगा के लिए उनकी वर्शिप की जाती थी जैसे कि पहाडियां को काटा गुफाय बनाए उसमें गुफाय। में मंदिर हमें देखने के लिए मिल जाते थें। काफी ज़दा इंपॉटेंट पार्ट जो होता था ना पुराने जमाने में टैंपल का उसको हम लोग गर्ब ग्रिहा कहते थे गर्ब ग्रिहा जो इलाज से की यह ठेंपल है सबॉस्ट कर गें। यह इस देघ्ज के ऐसा है यह बगवान शिफ का मंदर है बड शिफ भगवान के लब बाकी भगवान की मूर्थिया होंगी तो गरवग्री है बीच यह वाला पर इतर एकने आसपास रखी होगी यहीं पर प्रीष्ट होते हैं पंडित वह सारी पूजा वग करते हैं तो अफ़न जातर जैसे की भीतर गाउं एक जगह है उत्र-पदेश में तो काफी पुराना टेंपल हम लोगों को देखने के लिए मिलता है उत्र-पदेश के भीतर गाउं में तो गर्ब ग्रीहा हम लों को बताय था अपको भी तोई दर पहले जहां पर भगवान होते थे ँस स्ट्र टैंपर्स हेड़ एक पीपल को डेसेंबल तो देखिए ऐसा होता था जैसे कि सब्बोस करे ये ऐक मंदिर है यह मंस्स टेंप नहीं को छाने का रस्ता है तो यहांने वाला रस्ता होता है जहां पर भगत लोग खड़े हो सकते हैं पुजा अरचिना के लिए उस रस्ते को उस जगह को कहा जाता था मंदप मतलब जैसे कि यहां पर गर्भ घ्रिया है इसके तरफ को रस्ता जो जाता था उसको मंदप कहा जाता था जहां पे लोगा किटा हो सकते थे महाबली पुरम और आई होल जो है आप पेज रंबर 105 अपने बुक में खोल दीजिए वहां पर आ आप दगता जहीं करें दाव जो है कि महाबली पुरम के मंतिर है इसमें क्या हुआ है ना कि एक डचन थी बड़ी सी एक चाटान को कुरेद कुरेद करकर के कारविंग करे के यह सारे के सारे मंदिर बनाए गए है, यह एक चक्तान से बनाए हुए है, मतलब एक ही तदिके का पत्थर था, उससे बनाए हुए है, तो काफी ज़्यादा यह फेमस है, यहाँ पर यह लिखा हुए है, कि एक कार है, बहुती बड़ी सिंगल पी स्टोन था, उससे यह सारे के एक ही पत्तर से बनाए हमें मंदिर, यह जो हमें महाबलीपुर में मंदिर मिलते हैं, यह मोनोलेक्स हमें देखने के लिए मिलते हैं, और यह वन ऑफ दा फाइनेस टेमपल है, पुरी दुनिया में बहुत ज़दा माना जाता है इनको, और बहुत ही खुबसूरत इनकी पेंट आउसज दुरगा के टेमपल है जो लगभगास छौथास सवाल पहले बनाया गया था अभी आ है, इस तरीके से बनायगा जाते कि वो बहुत ही जो किंग जो पैसा लगाया करते थे मन्दिरों का बनवाने में क्यूंकि मंदर जो है ना उनकी शान का प्रतीक होता था जितना ज्यादा पावर्फुल है जितना ज्यादा ताकत वर राजा होता था वह उतने ही बड़े और खुबसूरत मंदर बनवाया करता तो इसलिए उसके लिए कई सारे स्टेप्स होते थे सबसे पहले क्या हो जाता कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी का पत्थर उनको मंगवाना होता था उसके लिए सबसे पहले एक जगह खोजी जाती थी जो खूब बढ़ी हो और पढ़िया जगह हो फिर जो पत्थर चुने जाते थे उनको लाया जाता था उस जगह पर और फिर रफ ब्लॉक्स अफ स्टोन होते थे फिर इनको शेप दी जाती थी बतलब बड़े-बड़े पत् फरश बनाए जाता था सीलेंग छहट बनाए जाती ती और बहुत ही अच्छे से यह काम किया जाता था फो यहां पर यह देखें जैन टेंपल है जैन मुनेस्टरी तैहां मुनेस्टरी वह होते थे रहने के जगह हर पर जका सः खं़ इर तो मुनेस्टरी वे लोग रहा करत आप entrance को देखिए rooms और जैनमोंग्स यहां पर रहते थे meditate किया करते थे और यह हमारी caves है यह पहले साला कैसे है पहले वाले जो है वो मंदर थे और यह क्या है यह रहने की जगह है Kings and Queens जो है वो काफी जादा पैसा अपनी Treasury में से Treasury होता है खजान आपने खजाने से बहुत जाद जब डिवोटीज जाने की श्रग धालू जाते हैं मंदरों में तो कुछ नहीं पैसे चढ़ा के आते हैं या कई बार मूर्दियां दान करके जाते हैं या कुछ भी तो वो सब चीजें भी मंदिर में लगा दी जाती थी एक्जाम्पल के लिए एन अस्वोसियेशन ऑफ प्लो का खिता आये हैं और नोंने मंदिर का गेट बनवा दिया तो थांशी का गेट इस तरीके से बनाया गया है काफे सारे मर्चेस जो हैं फार्मर्स गालन मेकर्स पर्फ्यूमर्स स्मिट्स और हंड़िद ऑफ में और विमें फू आर नोन उनली बाई नेम वर विच वर तो जो लोग डोनेशन करके जाते हैं मंदिरों में आपने कहीं बाद देखा होगा कि यह वाली चीज इन्होंने दान करी है फिर यह वाला पार्ट इन्होंने बनवाया है वो अपने नाम लिखवा देते हैं कि यह वाला पार्ट मंदिर का इस परसन ने बनवाया है यह यह तो इस तरीके के डुनेशन वगारा आज भी दिये जाते हैं और पहले भी दिये जाते थे तो जब भी आप लोग किसी भी बिल्डिंग्स वगारा में जाएं तो आप लोग देखें कि कितने जादा लोगों ने इसमें काम किया हो और कितनी खुबसूरती से इन मंदिरों को बनाया गया है तो देखिए ये भी एक मंदिन में एक मूर्थी का नि जो दिवारों पर खुबसूरती से कर दी जाती है ना पेंटिंग्स पेंटिंग्स के हाथ से नहीं जो पत्थरों की पेंटिंग्स है पत्थरों को गाड़ गाड़ के बनाया गया है, तो a sculpture from a national museum of New Delhi, अब देखे आते हैं painting, अजंता जो है, अजंता एन एलोरा, अजंता एन एलोरा कहां पर महाराश्य वाले रीजिन में मिलती हैं, और where several caves were hollowed out of the hills over centuries, तो सदियों से वहां पर काफी सारी जो caves होती है, वो बनाई गई है, कैसे पहाड़ों को काट काट कर वहां पर गुफाय बनाई गई है, और जाधा तरी किसके लिए बनाई गई है, monasteries for Buddhist monks, and some of them were decorated with paintings, तो बुद्धिस्ट जो monks होते थे, जो इन में रहा, जैसे बुद्धिस्ट monks पुराने जमाने में एक जिक्ते से दुस्ट जेगे घूमा करते थे, तो उनके रहने के लिए, राजा महराजा या बड़े-बड़े जो businessmen and merchants होते थे, वो उनके लिए एक तरह से आप कह दिए, धर्म शालाय बनवाते थे, कोछ लोग क्या करते थे, कि caves जो होती थी, वो बनवादिया करते थे, पहाडियों में तो पुद्र स्वंगुद में रहा करते थे, तो वहाँ पर paintings वगएर भी आपको बड़ी खुबसुरू देखने के लिए मिल जाएंगी, तो यह देखिए कुछ example है, यह painting यह बनी हुई है, यह अजंता से लिए हुई painting है, और बहुत जगे आपको बड़ी प्यारी-पैंटिंग्स देखने के मिल जाती है, caves जो हैं काफी अंदर से dark होती है, तो जाद दर paintings जो होती है न, were done in the light of torches, जिस तो torch के light में यह paintings बनाएं गई होंगी, और उनके colors जो हैं, काफी vivid, काफी चमकीले colors है, काफी प्यारे colors है, और आसे लभगे 1500 years पहले बनाई गई है, और plant and mineral resources, plant से जो color मिलते हैं, mineral से जो colors मिलते हैं, जैसे कि चूने से आप white color ले सकते हैं, है न, और बहुत सारी चीज़ों से, जैसे कि प्लांट से आप green color ले सकते हैं, indigo, जो होता है, उसे आप blue color ले सकते हैं, और इस तरीके से बड़े प्यारे colors बनाए गए हैं, आज भी ऐसा लगता है, कि बिल्कुल नया बना हो, यह देखिए कि इतनी खुबसूरत painting है, इस तरीके से painting बनाई जाती थी, अब देखिए next,